नमस्कार, सभी आंगनबाड़ी सेविका बहनों का स्वागत है आज की एक और नई वीडियो में। जैसा कि हम और आप जानते हैं कि राष्ट्रीय पोषण माह मनाया जा रहा है, तो इस राष्ट्रीय पोषण माह के अंतर्गत आप लोगों को कौन-कौन सी गतिविधियां करनी है, आइए आज के इस वीडियो में जानते हैं। जैसे कि इसके रिगार्डिंग हमें एक पत्र प्राप्त हुआ है जिसमें कि सारी गतिविधियां दी गई है और आपको आगे बताएंगे जो poshan abhiyan का डैशबोर्ड है वहां पे चल के आप लोग कैसे जो भी गतिविधि है 1 से लेकर 30 सितंबर तक उसको कैसे अपलोड करेंगी। तो आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहने वाली है। वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक आप लोग जरूर देख लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पे देख पाएंगे कि दिनांक 31/8/2023 को ये लेटर आया हुआ है। इस लेटर के निदेशक हैं आईसीडीएस और सेवा में सभी जिला पदाधिकारी को ये लेटर भेजा गया है। यहाँ पे आप विषय देखेंगे तो लिखा गया है राष्ट्रीय पोषण माह 2023 दिनांक 1 से लेकर 30 सितंबर 2023 तक आयोजन के संबंध में, यानी कि जो ये राष्ट्रीय पोषण माह मनाया जाएगा ये 1 से लेकर 30 सितंबर तक मनाया जाएगा। इसमें कौन-कौन सी गतिविधियां हैं नीचे आपको यहाँ पे दिखलाने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट जरूर रहेगी, हमेशा से रहती है कि आप लोग इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। आप लोग लाइक करते हैं हमें अच्छा लगता है और हम आपके लिए इस प्रकार से नई नई वीडियोज़ लेके आते रहते हैं। यदि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। लिखा गया है, महाशय आप अवगत हैं कि प्रत्येक वर्ष सितंबर माह में पोषण माह का आयोजन किया जाता है। पोषण माह के दौरान समग्र रूप से व्यक्तिगत और सामुदायिक स्तर पर व्यवहार परिवर्तन के माध्यम से गर्भवती माताओं, स्तनपान कराने वाली माताओं, किशोरियों और 6 वर्ष से कम उम्र के बच्चों में पोषण स्तर में अपेक्षित सुधार लाने हेतु जन भागीदारी के माध्यम से जागरूकता लाने का प्रयास किया जाता है। इस वर्ष पोषण माह की गतिविधि मानव जीवन चक्र के प्रमुख चरणों जैसे गर्भावस्था, शैशवावस्था, बचपन और किशोर अवस्था के बारे में जागरूकता तथा उसके पोषण आधारित संवेदीकरण के लिए केंद्रित है। इस वर्ष पोषण माह का थीम है सुपोषित भारत, साक्षर भारत और सशक्त भारत। तो ये थीम आपका इस वर्ष रहने वाला है। तदनुसार पोषण माह 2023 हेतु लिखित विषयों पर गतिविधियां आधारित है। यहाँ पे जो गतिविधियां दी गई है इसी गतिविधि के अनुसार आपको जो भी दैनिक कार्य दिए जाएंगे उसको यहाँ पे आपको कंप्लीट करना है। पहला जो गतिविधि है यहाँ पे केवल स्तनपान एवं ऊपरी आहार हेतु परामर्श एवं जागरूकता गतिविधि का आयोजन। दूसरा है स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा का आयोजन। तीसरा है पोषण भी पढ़ाई भी। चौथा यहाँ पे है मिशन लाइफ के माध्यम से पोषण स्तर में सुधार हेतु जागरूकता गतिविधि का आयोजन। उसके बाद अगला है मेरी माटी मेरा देश अभियान। उसके बाद अगला है जनजातीय केंद्रित क्षेत्रों में पोषण संवेदीकरण हेतु उन्मुखीकरण व परामर्श। और लास्ट है एनीमिया प्रबंधन पर परीक्षण, उपचार, परामर्श एवं चर्चा। तो ये सारी गतिविधियां आप लोगों के लिए रहने वाली है। अतः अनुरोध है कि संलग्न कैलेंडर के अनुरूप सभी संबंधित विभागों के समन्वय से दिनांक एक से लेकर 30 सितंबर 2023 तक पोषण माह 2023 का सफलतापूर्वक आयोजन कराया जाए। साथ ही इस प्रतिवेदन के आंकड़ों को जन आंदोलन डैशबोर्ड पर लिंक जो दिया गया यहाँ पे poshan abhiyan dot G O V dot in इस पर अपलोड करना सुनिश्चित करेंगे। तो इस poshan abhiyan के डैशबोर्ड पे जाके जो भी गतिविधियाँ है उसको आप लोग अपलोड कर सकते हैं। नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद यहाँ पे एक से लेकर तीस तारीख तक जो भी गतिविधि है वो यहाँ पे दी गई है। हम देख लेते हैं विषय में क्या दिया गया है। विषय है केवल स्तनपान एवं ऊपरी आहार, जो कि एक से लेकर सात दिसंबर तक आयोजन किया जाएगा। एक से लेकर दो सितंबर तक आप लोगों को जो यहाँ पे गतिविधि है वो दिया गया है। पोषण रैली, प्रभात फेरी, साइकिल रैली, तो ये गतिविधि आप लोगों को करनी है और इसका जो गतिविधि का डाटा है वो आपको poshan abhiyan के डैशबोर्ड पे अपलोड करना है। यहाँ पे सहयोगी विभाग आपके साथ भी काम करेंगे, जैसे कि icds, आप आंगनबाड़ी सेविका हो गई, स्वास्थ्य विभाग, जीविका, शिक्षा विभाग, पंचायती राज एवं अन्य सहयोगी विभाग का आप लोग यहाँ पे सपोर्ट ले सकते हैं। उनसे बोल के वो लोग भी साथ में इसका जो सहयोग है वो आपको करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे तीन तारीख को संडे है तो तीन तारीख को कोई भी काम नहीं होगा। फिर अगले दिन यानी कि चार सितंबर पोषण शपथ कार्यक्रम का आयोजन एवं पोषण शपथ हस्ताक्षर अभियान का संचालन किया जाएगा, जो कि इसमें icds जहाँ पे आप लोग देखेंगे वो वो आंगनबाड़ी के सेविकाओं का उसमें आ, आ, साथ रहेगा और बाकी यहाँ पे जो अन्य सहयोगी हैं वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। एक से लेकर नौ सितंबर 2023 तक आपको यहाँ पे गृह भ्रमण इस तक यानी कि गृह भ्रमण आपको डेली करना है। एक से लेकर नौ तारीख तक छः माह तक केवल स्तनपान व छः माह के बाद ऊपरी आहार एवं दो वर्ष तक के बच्चों को ऊपरी आहार के साथ साथ स्तनपान का अभ्यास एवं परामर्श जो भी इस गतिविधि में शामिल रहेंगी उनको ये सभी जो मुख्य जानकारी है वो आप लोगों को देनी है और यह भी icds के सहयोग से ही किया जाएगा, ठीक है। सात तारीख को देखेंगे यहाँ पे सात दिसंबर को दिया गया है समुदाय आधारित गतिविधि, यानी कि सात तारीख को आप लोगों को पता ही है कि गोद भराई होती है, तो उस दिन आप लोगों को यहाँ पे गोद भराई भी करनी है, तो सात तारीख को यहाँ पे गोद भराई दिवस का आयोजन किया जाएगा। इसी प्रकार से यहाँ पे एक से लेकर तीस सितंबर तक जितने भी गतिविधि दी गई है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। आप लोगों को इस प्रकार से अगर लेटर नहीं मिला है तो मैं इसका लेटर आपको अपने व्हाट्सएप ग्रुप में डाल दूंगा, वहाँ पे आप लोग जाके इस लेटर को देख के अपना जो कार्यक्रम है वो कर सकती हैं। यहाँ पे आपको जो मेन मेन पॉइंट है वो आपको समझा देते हैं। बाकी आपको poshan abhiyan के डैशबोर्ड पे एक अगला वीडियो आएगा जिसमें कि हम आपको बताएंगे किस प्रकार से आपको वहाँ पे जो भी गतिविधि है उसको अपलोड करना है, ठीक है। यहाँ पे आप एक से लेकर नौ सितंबर तक गृह भ्रमण करेंगी, लेकिन फिर उसके बाद यहाँ पे ग्यारह सितंबर से भी आप लोगों को यहाँ पे गृह भ्रमण दिखा रहा है, तो ग्यारह सितंबर से सोलह सितंबर तक गृह भ्रमण करना है, ठीक है। वृद्धि निगरानी यहाँ पे एक से नौ सितंबर तक आपको डेली करना है वृद्धि निगरानी, जो कि स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा का ये जो थीम है उस थीम के अंतर्गत ये कार्यक्रम किया जाएगा। इस प्रकार से यहाँ पे फिर आप देख सकते हैं 18 से लेकर 23 सितंबर तक गृह भ्रमण है। तो गृह भ्रमण अलग अलग प्रकार से आप लोगों को करना है, जैसे कि छः माह से ऊपर के बच्चों को ऊपरी आहार ऊपरी आहार में घर में आसानी से बनने वाले आहार में खाद्य विविधता को शामिल करने हेतु परामर्श दिया जाना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे 20 सितंबर को पोषण वाटिका किचन गार्डन की स्थापना हेतु जन समुदाय को जागरूक करना, यानी कि उसके बारे में यहाँ पे चर्चा करना है। ठीक है, तो टोटल यहाँ पे 30 तारीख तक जो भी गतिविधि है वो सभी दिया गया है। यहाँ पे नोट में आप पढ़ सकते हैं पोषण माह के दौरान किए जाने वाले अन्य गतिविधि। सभी गतिविधियों के साथ साथ आपको अन्य गतिविधि क्या करनी है ये जरा ध्यान से देखिएगा। जैसे कि गृह भ्रमण के दौरान पोषण शपथ दिलाना व हस्ताक्षर अभियान का संचालन किया जाएगा। दूसरा यहाँ पे है VHSND का आयोजन सूक्ष्म कार्य योजना के अनुसार निर्धारित तिथि को VHSND दिवस का आयोजन स्तनपान एवं ऊपरी आहार, एनीमिया आदि आदि विषयों पर विशेष परामर्श करना है। उसके बाद यहाँ पे हैंड वॉशिंग है, हैंड वॉशिंग आपको डेली करना है। सभी आंगनबाड़ी केंद्र सभी आंगनबाड़ी केंद्र पर साफ सफाई हेतु हाथ धोने की गतिविधि का अभ्यास कराना है। और यहाँ पे है चौथा यानी कि लास्ट 1 से 9 सितंबर 2023 के बीच प्रखंड स्तरीय CAP बैठक का आयोजन एवं 18 से 23 सितंबर 2023 के बीच जल स्तरीय CAP का बैठक का आयोजन किया जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से यहाँ पे ये सारी गतिविधियों का आप लोगों को poshan abhiyan के डैशबोर्ड पे अपलोड करना है। नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे कि किस प्रकार से इन सभी गतिविधियों को आप लोग डेली अपलोड कर सकते हैं। I hope आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।